Hello friends, welcome to my study channel Shivam Chaudhary. मैं शिवम चौधरी आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे हैं NETWORK AND LINES unit two lecture seven. इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे Y parameter in terms of Z parameter. Y parameter आपका Z parameter का वैल्यू दिया रहेगा और Y parameter का वैल्यू आपको निकालना रहेगा। तो हम लोग कैसे इसको इंटर रिलेशनशिप को लाएंगे, इस चीज़ को हम लोग देखते हैं। तो आपका है Y parameter in terms of Z parameter. तो हम लोग क्या करेंगे, पहले Y parameter का इक्वेशन को लिख लेंगे, फिर Z parameter के इक्वेशन को लिखेंगे। Z parameter के को हम लोग इस तरह से अरेंज करेंगे, रीअरेंज करेंगे जो आपका इसके तरह फॉर्म हो जाए। तो हम लोग Y parameter का इक्वेशन लिख लिए, क्या होता है, I one is equal to Y one one V one plus Y one T V two, और I two is equal to क्या होता है, Y two one V one plus Y two two V two. तो इसको हम लोग इक्वेशन वन मान लिए, इक्वेशन टू। अब Z parameter का इक्वेशन क्या हो जाएगा, V one is equal to Z one one I one plus Z one two I two, ये तीसरा इक्वेशन हो गया। और V two is equal to Z two one I one plus Z two two I two, ये चौथा इक्वेशन हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन थ्री को रीअरेंज करेंगे। तो इक्वेशन थ्री आपका V one is equal to Z one one I one plus Z one two I two, इसको हम लोग क्या किए, यहाँ से आई वन निकाल लिए, तो ये वाला कहाँ इधर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे वी वन और इधर प्लस में इधर आएगा तो minus Z one two I two is equal to Z one one I one, यहाँ से आई वन इजक्वल टू क्या हो जाएगा, one by Z one one V one minus Z one two बटे Z one one I two. इसको हम लोग इक्वेशन फाइव मान लिए। अब हम लोग फिर क्या करेंगे, यहाँ इक्वेशन फोर से from equation four V two is equal to Z two one I one plus Z two two I two, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, आई टू को निकालने का कोशिश करेंगे। तो आई टू यहाँ है तो ये, ये इधर आ जाएगा, तो फिर V two minus Z two one I one equal to Z two two I two, तो आई टू इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ से one by Z two two V two minus Z two one बटे Z two two I one. इसको हम लोग इक्वेशन सिक्स मान लिए। अब हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन सिक्स में क्या करेंगे, putting the value of I two in equation five. I two का जो ये जो वैल्यू आप निकाल रहे हैं आई टू का, इसको हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन फाइव में पुट करेंगे। इक्वेशन फाइव में अगर आप आई टू का वैल्यू को पुट करते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए आई टू आपका हटेगा तो क्या बचेगा यहाँ पे, केवल आपका वी टू और वी वन और आई वन आपका बचेगा। वी टू आई वन और वी आई वन और वी वन बचेगा। हम लोग क्या करेंगे, आई टू का जो ये वैल्यू है उसको इक्वेशन फाइव में पुट करेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस वैल्यू को जो आपका इक्वेशन सिक्स है उसको पुट कर देंगे।
तो पुट करने पे हमको क्या आ रहा है, I one equal to one by Z one one V one minus Z one two V two बटे Z one one Z two two plus Z one two Z two one बटे Z one one Z two two I one. फिर हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे ये I one है, ये भी I one है, I one I one को क्या करेंगे, एक साइड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये प्लस है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो I one को हम बाहर कर लिए तो one minus Z one two Z two one बटे Z one one Z two two equal to यहाँ पे one by Z one one V one minus Z one two बटे Z one one Z two two V two, ये आपका आ गया। फिर यहाँ पे इसको बटा बटा घटाव किए तो Z one one Z two two, तो यहाँ पे इतना आ गया आपका equal to one by Z one one V one minus Z one two बटे Z one one Z two two V two. अब इतना इक्वल टू क्या हो जाएगा, डेल ऑफ जेड हम लोग लिखते हैं, आपका del of Z equal to कितना होता है, Z one one Z two two minus Z one two Z two one होता है। तो इसके जगह पे हम लोग क्या ऊपर वाले की जगह पे डेल जेड लिख सकते हैं, I one del Z बटे Z one one Z two two equal to one by Z one V one minus Z one two बटे Z one one Z two two V two. अब क्या करेंगे, I one equal to क्या हो जाएगा, इधर आएगा तो ये आपका मल्टीप्लीकेशन में है तो डिवीजन में हो जाएगा, तो ये वाला आपका ऊपर चला जाएगा और डेल जेड क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हम लोग दोनों में आपका आ जाएगा, तो पुट किए यहाँ से ये ये कट जाएगा, तो आपको क्या बच जाएगा, I one equal to Z two two बटे del Z V one minus Z one two बटे डेल जेड we to. इसको हम लोग क्या किए, इक्वेशन सेवन मान लिए। अब हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन सेवन, अब देखिए इक्वेशन सेवन में क्या आपका आया, I one equal to यहाँ we one है we to है, और तो हम लोग इक्वेशन सेवन को और इक्वेशन वन को कंपेयर करेंगे। तो इक्वेशन वन है आपका I one equal to Y one one V one plus Y one two V two, ये आपका इक्वेशन वन है। अब कंपेयर कीजिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पे Y one one equal to Z two two बटे डेल जेड और Y one two equal to क्या हो जाएगा माइनस जेड वन टू बटे डेल जेड। तो यहाँ से आपका वाई वन वन और वाई वन टू आपका आ गया। फिर हम लोग इक्वेशन सिक्स से क्या करेंगे, इक्वेशन सिक्स आपका है I two equal to one by Z two two V two minus Z two one बटे Z two two I one. इसमें हम लोग क्या करेंगे, फिर I one का जो वैल्यू लाए थे यहाँ पे उसको पुट करेंगे। ये इक्वेशन फाइव में जो आपका I one का वैल्यू है उसको हम लोग क्या करेंगे, पुट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे पुट करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, इसको आप फिर यहाँ पे पुट कीजिए और सॉल्व कीजिए। तो फिर यहाँ पे देखिए यहाँ आई टू है और यहाँ भी आई टू है, तो आई टू आई टू को क्या करेंगे, एक साइड कर लेंगे। तो यहाँ पॉजिटिव है तो यहाँ इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा आपका आई टू, फिर हम लोग इसको कर लिए, फिर इसको सॉल्व किए तो इतना की जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, डेल ऑफ जेड लिखेंगे। तो डेल ऑफ जेड बेटे Z one one Z two two आपका ये आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपका सॉल्व कीजिएगा तो ये है फिर क्या करना है, ये इधर आपका मल्टीप्लिकेशन में है, इधर आएगा तो डिवीजन में हो जाएगा, तो ये वाला टर्म आपका ऊपर चला जाएगा, डेल जेड आपका नीचे आ जाएगा, तो डेल जेड दोनों में नीचे आ गया। तो ये आपको कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, कट के फाइनली आपको आई टू इक्वल टू क्या बचेगा, माइनस जेड टू वन बट्टे del Z V one plus Z one one बट्टे डेल जेड वी टू। इसको हम लोग इक्वेशन एट मान लिए। अब क्या करेंगे, इक्वेशन एट और इक्वेशन टू को हम लोग कंपेयर करेंगे। तो इक्वेशन टू आपका क्या है, I two equal to Y two one V one plus Y two two V two, ये आपका इक्वेशन टू है। तो कंपेयर कीजिए तो यहाँ से Y two one equal to क्या आ जाएगा, माइनस जेड टू वन बट्टे डेल जेड, और Y two two equal to क्या आ जाएगा, जेड वन वन बट्टे डेल जेड। तो यहाँ से हमको मिल गया वाई टू वन और वाई टू टू। तो फाइनली आपका चारों पैरामीटर का वैल्यू आ गया। Y one one equal to आपका आ गया जेड टू टू बट्टे del Z, Y one two equal to आ गया माइनस जेड वन टू बट्टे del Z, Y two one equal to आ गया माइनस जेड टू वन बट्टे डेल जेड, और Y two two equal to आ गया जेड वन वन बट्टे डेल जेड। और यहाँ, यहाँ पे डेल जेड इक्वल टू क्या है, Z one one Z two two minus Z one two Z two one, del Z का आपका ये वैल्यू हो गया। तो इस तरह से हम लोग देखें Y parameter in terms of Z parameter, means Z parameter का आपको वैल्यू दिया रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे, Y Parameter को निकाल सकते हैं आसानी से। Thank you.